नमस्कार, मैं हूं जैनिश मिस्सी और आपका स्वागत है Public Asia News में। अब वक्त है दिल्ली की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, दिल्ली के cm arvind kejriwal के स्वास्थ्य को लेकर फिर से आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच सियासी घमासान मचा हुआ है। बीजेपी ने एक बार फिर आप सरकार के खिलाफ प्रदर्शन शुरू कर दिया है। इस बीच कांग्रेस के वरिष्ठ नेता संदीप दीक्षित ने इसको लेकर बयान दिया है। उन्होंने कहा कि दिल्ली के सीएम के हेल्थ को लेकर राजनीति नहीं होनी चाहिए। दिल्ली के पूर्व सांसद संदीप दीक्षित ने कहा, मैं इस वक्त उम्मीद करूंगा कि ये लोग किसी बड़े नेता के स्वास्थ्य पर राजनीति नहीं करेंगे। अगर आप नेताओं को भी देखें तो ये कहीं भी कुछ भी बोल देते हैं। अगर किसी को बुरा लगे तो मैं माफी चाहता हूं, लेकिन झूठ बोलना आपकी आदत है। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, आप सांसद और दिल्ली महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष swati maliwal के साथ सीएम आवास में cm arvind kejriwal के निजी सहायक vibhavkumar द्वारा मारपीट और छेड़छाड़ करने के मामले में उत्तरी जिला पुलिस मंगलवार को तीस हजारी कोर्ट में आरोप पत्र दायर करेगी। इस हाई प्रोफाइल मामले में त्वरित जांच कर पुलिस 60 दिन के अंदर अंदर आरोप पत्र तैयार करने में कामयाब रही है। 13 मई की सुबह करीब 9 बजे swati maliwal कुछ जरूरी मसलों पर केजरीवाल से बातचीत करने उनके सिविल लाइंस स्थित सरकारी आवास पर पहुंची थी। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, हरिद्वार में कांवड़ मेले पर बढ़ने वाली भीड़ को ध्यान में रख रेलवे ने एक्शन प्लान तैयार कर दिया है। यात्रियों की परेशानी नहीं हो इसके लिए स्पेशल ट्रेनें चलाने के साथ ही स्टेशनों पर भीड़ प्रबंधन की विशेष तैयारी की गई है। यात्रा टिकट में यात्रियों को परेशानी नहीं हो इसे लेकर अतिरिक्त काउंटर की भी सुविधा होगी। साथ ही उत्तर रेलवे दिल्ली से हरिद्वार के बीच स्टेशनों पर हेल्प डेस्क काउंटर भी लगाएगा ताकि यात्रियों को ट्रेनों की स्थिति का पता चल सके। हरिद्वार में 22 जुलाई से 19 अगस्त तक कांवड़ मेले का आयोजन होगा। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, दिल्ली पुलिस ने मुहर्रम के मौके पर 16 और 17 जुलाई को निकलने वाले जुलूस शांतिपूर्ण संपन्न कराने के लिए सुरक्षा तैयारी पूरी कर ली है। मुहर्रम के दिन ताजिया जुलूस को ध्यान में रखते हुए पुलिस ने ट्रैफिक एडवाइजरी जारी कर सभी से उसका पालन करने को कहा है। दिल्ली पुलिस ने लोगों से अपील की है कि वो आज और कल ट्रैफिक गाइडलाइन के हिसाब से अपने सफर प्लान बनाएं। ऐसा ना करने पर परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। दिल्ली पुलिस ने लोगों से कहा कि वो जुलूस वाले रास्ते से निकलने से बचे। बेहतर ये होगा कि लोग 17 जुलाई को मेट्रो से सफर करें। ऐसा ना करने पर लोग ट्रैफिक जाम में फंस सकते हैं। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, दिल्ली सरकार की महत्वाकांक्षी योजनाओं में से एक मोहल्ला बस योजना अगस्त महीने से जनता के लिए शुरू हो जाएगी। सोमवार को एक हफ्ते के लिए दो अलग-अलग रूटों पर दो बसों का ट्रायल शुरू किया गया। इन बसों की सेवाएं ऐसे क्षेत्रों में होंगी जहां सामान्य डीटीसी और क्लस्टर बसों की पहुंच अब तक नहीं है। ये बसें सामान्य 20 मीटर की बसों से 3 मीटर छोटी होंगी। ऐसे में सकरी गलियों में आसानी से जा सकेंगी। इससे लास्ट माइल कनेक्टिविटी को मजबूती मिलेगी। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News। धन्यवाद।